हेलो दोस्तों, नमस्कार। Aditya classes exam Guru channel में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग को क्वेश्चन जो है यूनिट सिक्स से रहेगा और जनसंख्या पर रहेगा, यानी आपके सिलेबस के अनुसार जो यूनिट सिक्स का जो है भारतीय संविधान एवं अर्थव्यवस्था है, तो अर्थव्यवस्था के सेक्शन का पॉइंट फोर से जनसंख्या पॉपुलेशन से संबंधित प्रश्न रहेंगे। तो चलिए आइए देखते हैं आज के क्वेश्चन। आज के क्वेश्चन देखने से पहले जो टेस्ट हुआ था और सुदर्शन चक्र थ्री जो हुआ था, थ्री का रिजल्ट है ये। इसमें आप देखेंगे तीस में तीस पाने वाले वंदना शर्मा, सुनील कुमार, डॉक्टर ज्ञान प्रकाश सिंह, प्रमोद शर्मा, संजीव प्रकाश, अंजलि गोयल, बीटी, अश्विनी सिंह, उर्मिला, परमिला चौरसिया, सरिता, संजू पाल, दीप्ति बर्नवाल, श्रुति अग्रवाल, विवेक कुमार, दीपा, प्रतिभा, अनूप, सोनू कुशवाहा, शिव विद्यार्थी और दक्षन, विजय लक्ष्मी, अतुल कुमार सिंह का जो है रैंक अच्छा है। ठीक है, चलिए देखते हैं आज के प्रश्न। तो आज का प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में न्यूनतम क्षेत्रफल वाला जनपद कौन सा है? प्रश्न का उत्तर आप जानते हो या न जानते हो, देखते देखते ही आप कमेंट बॉक्स में आंसर उसका लिखे ताकि वो चीज प्रश्न आपके दिमाग में और देर तक बैठ जाए। तो न्यूनतम क्षेत्रफल वाला कौन सा है? पहला ऑप्शन संत कबीर नगर, दूसरा हापुड़ और अंबेडकर नगर और तीसरा कानपुर नगर। आपकी किताब में याद रखिएगा संत रविदास नगर दिया होगा, वो नहीं है। अब आंसर क्या हो गया? हापुड़ हो गया इसका, याद रखिएगा। अगर आपके बुक में संत रविदास नगर लिखा होगा तो उसे जो है काट दीजिएगा, गलत हो जाएगा। यानी अब हापुड़ सबसे कम हो गया, संत, संत रविदास नगर, ठीक है, संत रविदास नगर अब ये नहीं रह गया है, ठीक है। अगर क्षेत्रफल में सबसे छोटा है न्यूनतम हापुड़ है, तो क्षेत्रफल में सबसे बड़ा कौन सा है? तो याद रखिएगा क्षेत्रफल में सबसे बड़ा लखीमपुर खीरी और सबसे छोटा हापुड़। उत्तर प्रदेश से संबंधित भी प्रश्न आते हैं। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, निम्न में से जनसंख्या 2011 के अनुसार कौन उत्तर प्रदेश के संदर्भ में सही नहीं है? पहला ऑप्शन, यह सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य है, क्या सही है कि गलत? इसका जनसंख्या घनत्व आठ सौ उनतीस है, सही है कि गलत? इसका लिंगानुपात 809 है, सही है कि गलत? इसकी कुल जनसंख्या का पंद्रह दशमलव चार चार प्रतिशत भाग जीरो से छह आयु के वर्ग में आता है। तो याद रखिएगा ये सही नहीं है, क्योंकि इसका लिंगानुपात यानी कि इसका उत्तर प्रदेश का लिंगानुपात जो है 912 है, याद रखिएगा। और भारत का लिंगानुपात, भारत का लिंगानुपात 943 है, नौ नाइन फोर थ्री है। और उत्तर प्रदेश का जनसंख्या घनत्व आठ सौ उनतीस है और भारत का कितना हो जाएगा? भारत का जनसंख्या गलत 382 है, याद रखिएगा। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या निम्न देश समूह में किससे अधिक है? ब्राजील से, इंडोनेशिया से, अमेरिका से, चीन से। आप जानते होंगे जब हम लोग क्लास लेते थे तो सबसे पहले बताते थे कि चीन की जनसंख्या सब अधिक है। अभी मुंह से कभी-कभी निकल जाए, अब जनसंख्या भारत की सबसे अधिक, दूसरे नंबर पे चीन की, याद रखिएगा, तीसरे नंबर पे अमेरिका की।
चौथे नंबर पे इंडोनेशिया की और पाँचवें नंबर पे ब्राजील की। अब ब्राजील की जनसंख्या को पछाड़ दिया है उत्तर प्रदेश का एक, भारत का एक बड़ा बच्चा उत्तर प्रदेश, यानी पाँचवें नंबर पे याद रखिएगा, अगर देखा जाए तो ब्राजील को पछाड़ने वाला कौन सा आ गया है? उत्तर प्रदेश, यानी ये आपका हो गया। जैसे आप जानते होंगे ऑस्ट्रेलिया प्रतिवर्ष भारत की जनसंख्या एक ऑस्ट्रेलिया के बराबर जनसंख्या पैदा करती है। और गर्व की बात है, गौरव के बात के साथ साथ एक दुख की बात है कि अब बच्चों का कंपटीशन इतना टफ हो जाएगा कि आप उस देश का एग्जाम देंगे जिस देश में सबसे अधिक बच्चे एग्जाम दे रहे होंगे। सोचिए कितना कंपटीशन है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, सबसे अधिक मुस्लिम आबादी कहाँ? इंडोनेशिया में, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में किस किस जिला का जनघनत्व सबसे अधिक है? जनघनत्व मतलब एक किलोमीटर लंबा एक किलोमीटर चौड़ा पर कितने व्यक्ति रहते हैं, ये जनघनत्व कहलाता है। देखेंगे ललितपुर, इलाहाबाद, कानपुर और लखनऊ। तो कह रहा है कि कम है, जनसंख्या कम है, जनघनत्व यानी ललितपुर लगाइएगा जहां यूरेनियम मिलता है, लेकिन यही पूछ दे कि जनघनत्व अधिक है। अब बताइए जब अधिक पूछेगा तब आप गाजियाबाद लगा दीजिएगा, गाजियाबाद, ठीक है। नेक्स्ट जनसंख्या पूछेगा तो जनसंख्या कहाँ है? इलाहाबाद लगा दीजिएगा सबसे अधिक। और सबसे कम जनसंख्या कहाँ है? महोबा में है, याद रखिएगा। सबसे अधिक पढ़ा लिखा जिला कौन सा है, साक्षर जिला कौन सा है? तो गौतम बुद्ध नगर। तो कम पढ़ा लिखा साक्षर कौन सा है? श्रावस्ती, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, जनगणना ग्यारह के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? आजमगढ़, देवरिया, जौनपुर और प्रतापगढ़। तो याद रखिएगा सर्वाधिक लिंगानुपात जो है जौनपुर का है। तीसरा है, तीसरे का आंसर क्या है? सही है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग पांचवा, छठवां, उत्तर क्षेत्रफल में प्रदेश का सबसे बड़ा जनपद कौन सा है? तो बहराइच, खीरी, सोनभद्र, वाराणसी। तो प्रदेश का सबसे बड़ा जनपद याद रखिएगा खीरी, लखीमपुर खीरी, ये आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना ग्यारह के अनुसार सबसे कम साक्षर साक्षरता वाला जिला, सबसे कम साक्षरता वाला जिला, सोच लीजिए आप वहां नौकरी करने जाएंगे तो क्या हाल होगा। तो फिर भी सबसे कम साक्षर कौन सा है? मतलब नौकरी करने जाएंगे अध्यापक बन के तो ज्यादा पढ़ाना पड़ेगा, प्राइमरी में तो और मेहनत करना पड़ता होगा। और जो है श्रावस्ती, बलरामपुर, गोंडा, महाराजगंज, तो सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? श्रावस्ती, ठीक है। तो सबसे अधिक साक्षरता वाला कौन सा, साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो गौतम बुद्ध नगर, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनसंख्या घनत्व के आधार पर बिहार का स्थान क्या है?
एक बिहारी सब पर भारी। देखिएगा सबसे बिहार का स्थान क्या है जनसंख्या घनत्व के स्थान पे, तो इसका क्या है, पहला स्थान है, याद रखिएगा। और कहा जाता है कि जनसंख्या में चौथा स्थान है बिहार का, तो जनसंख्या में बिहार का तीसरा स्थान, पहला किसका, उत्तर प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, फिर किसका, बिहार का, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग ग्यारह की जनगणना के अनुसार जनसंख्या के आधार पर भारत में कौन सा राज्य तीसरे नंबर पे सबसे बड़ा राज्य माना जाता है, अभी बताए थे आपसे। तो जनगणना के आधार पे, जनसंख्या के आधार पे तो सबसे बड़ा कौन सा, उत्तर प्रदेश क्या होगा पहला सबसे अधिक, उसके बाद महाराष्ट्र दूसरा, बिहार तीसरा और पश्चिम बंगाल चौथा। आंसर क्या हो जाएगा, बिहार आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, वर्ष 2011 की जनगणना रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य में साक्षरता दर सबसे कम है? सबसे कम साक्षरता कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, बिहार में, हरियाणा में। तो सबसे कम साक्षरता कहाँ है? बिहार में आप आंसर लगाएंगे। तो सबसे अधिक साक्षरता कहाँ है? सबसे अधिक साक्षरता केरल में है, ठीक है। लिंगानुपात सबसे अधिक कहाँ है और सबसे कम कहाँ है, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। और ग्यारहवां देखिएगा, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या अधिक है बांग्लादेश से, ब्राजील से, ब्राजील का हमने बताया ये तो होगा ही, पाकिस्तान से और इंडोनेशिया से। याद रखिएगा उत्तर प्रदेश की जनसंख्या ब्राजील और पाकिस्तान से अधिक है, यानी दो और तीन और दो और तीन, ये आंसर क्या होगा, सही हो जाएगा, ठीक है। और याद रखिएगा गुरु द्वारा सबसे बड़ा मंत्र कौन होता है, गुरु द्वारा दिया गया मंत्र। आपको बताया गया था, इस क्लास का थीम है, मैं बार बार नहीं करता हूं लेकिन मुझे याद रहता है, आप जरूर लिखा करिए इस बार इंटरव्यू पर। लॉ ऑफ अट्रैक्शन क्या कहता है, जो व्यक्ति जैसा सोचे वैसा करे वैसा लिखे वो व्यक्ति वैसा हो जाता है, इसलिए आपकी भलाई के लिए लिखना चाहिए। इस बार इंटरव्यू पर जरूर कमेंट में आप देख रहे हो तो लिखें इस चीज़ को। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के आधार पर उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में साक्षरता दर उच्चतम है? गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद, कानपुर और लखनऊ। आंसर होगा गौतम बुद्ध नगर। आंसर क्या होगा, सही होगा, गौतम बुद्ध नगर आंसर सही होगा इसका, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग तेरह, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक साक्षरता दर वाले जिलों का सही अवरोही क्रम क्या है? सही अवरोही क्रम क्या होगा, तो इसको देखते हैं हम लोग। गाजियाबाद, कानपुर नगर, गौतम बुद्ध नगर, औरैया। दूसरा गौतम बुद्ध नगर, कानपुर नगर, औरैया, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, औरैया, कानपुर नगर, गाजियाबाद, गाजियाबाद, कानपुर नगर, औरैया और गौतम बुद्ध नगर। इसका तेरह का आंसर दूसरा आंसर सही होगा, इसे रटे रहिएगा, एग्जाम में इंपॉर्टेंट है ये। गौतम बुद्ध नगर, कानपुर नगर, औरैया और गाजियाबाद, ठीक है। आते हैं ग्यारह की जनगणना के आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम महिला साक्षरता है? बलिया में, देवरिया में, गोरखपुर में, रामपुर में। तो महिला साक्षरता सबसे कम है आंकड़ों के अनुसार रामपुर में, ठीक है। नवाबों का शहर रामपुर कहा जाता है, चाकुओं का शहर रामपुर कहा जाता है। अब आंकड़ों के अनुसार आप जानते होंगे, अगर आपके एग्जाम में पूछ दिया जाए कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में हिंदू आबादी सबसे अधिक है, तो चित्रकूट लगाइएगा। चित्रकूट मंदाकिनी नदी के किनारे, यानी सबसे अधिक हिंदू आबादी वाला जिला चित्रकूट और सबसे अधिक मुस्लिम आबादी वाला जिला रामपुर, ठीक है। आंसर क्या होगा? चार। पंद्रह पंद्रह पे आते हैं। भारत की ग्यारह की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस शहर में जनघनत्व सर्वाधिक है? कानपुर नगर, लखनऊ नगर, मुरादाबाद नगर, गाजियाबाद नगर। और इसमें आंसर क्या हो जाएगा आपका? गाजियाबाद। अभी आपको हमने बताया था कि जनघनत्व सबसे कम कहाँ? ललितपुर, और सबसे अधिक कहाँ? गाजियाबाद, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा ये हमारी टीम द्वारा एक टेस्ट पेपर तैयार किया जा रहा है। टीम बहुत मेहनत से वर्क कर रही है और काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न आप देख भी रहे होंगे, थियरी क्लास भी आप देख रहे होंगे, ऐसे नोट्स आपको कहीं नहीं मिलेंगे। अब देखिएगा ये नौ सौ निन्यानवे रुपये में हमारी टीम द्वारा एक टेस्ट पेपर तैयार किया गया है, जो एग्जाम जब तक न हो जाए इक्यावन का तब तक इसकी वैलिडिटी रहेगी और स्पेशल UPHESC के लिए 2023 के लिए डिजाइन किया गया है। यह टेस्ट पोर्टल है, नौ सौ निन्यानवे में आपको सिर्फ टेस्ट मिलेगा, लेकिन जो है संस्था के तरफ से आपको फ्री में, याद रखिएगा, इसमें पीडीएफ नोट्स हिंदी इंग्लिश में मिलेंगे, क्लासेस भी आपको मिलेंगे, मॉडल पेपर सौ से अधिक चला गया है और भी जा रहा है, सिलेबस वाइज टेस्ट आपको मिलेगा, ग्रुप वाइज टेस्ट पूरे यूपी के लोग एक पर डे या इंडिया लेवल कर सकते हैं, लोग इसमें आते हैं और शाम को पाँच बजे टेस्ट देते हैं और रेस होता है, रेस में देखा जाता है कौन पहला दूसरा तीसरा आया, ठीक है। रेस का मजा अकेले नहीं और लोग के साथ ही होता है। फिर देखिएगा सालवर्ड पेपर इसमें है, आप चाहें तो देख सकते हैं, एक ही छत के नीचे सब कुछ। Unit six unit wise test है और टेस्ट वैलिडिटी एग्जाम तक है। इसके लिए आपको जो ये नंबर दिखाई दे रहा है, इस नंबर पे हेलो लिख के भेजना है, आपको एक सॉफ्टवेयर की लिंक जाएगी, उससे आप इंस्टॉल करके फ्री में पढ़े पीडीएफ टेस्ट और जो है क्लासेस को देख सकते हैं। अच्छा लगे तो आप उसको परचेज ऑनलाइन कर सकते हैं। जो लोग इस वीडियो को लाइक ना किए हो अभी तक लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और Telegram चैनल में जरूर जुड़ जाइए ताकि कोई भी नई सूचना UPHESC से संबंधित हम लोग उसमें देते हैं। Telegram ग्रुप का लिंक जो है हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, ठीक है। दूसरी बात, जो लोग परचेज कर चुके हैं टेस्ट को, वो पर डे एक जो टेस्ट होता है उस टेस्ट का पहले पीडीएफ दे दिया जाता है सुदर्शन चक्र पीडीएफ में, ठीक है, उसमें पड़ा हुआ है, आप देख लीजिए, देखने के बाद उसको टेस्ट को दीजिए। मैं तो कहूँगा अगर आप लिखेंगे तो आपकी स्मृति में जाएगा, बहुत देर नहीं लगेगा, दस पंद्रह मिनट में आप चौबीस घंटे का दस पंद्रह मिनट देंगे तो आप उसमें आराम से लिख लेंगे, नहीं लिखेंगे आगे चल के लोड उसमें और बढ़ता जाएगा, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट, हम लोग देखते हैं सोलहवां, ऐसी जनसंख्या प्रायः किन देशों में मिलती हैं जिनमें उपयुक्त और कुशल व्यक्तियों के अभाव में वहां के संसाधनों का पर्याप्त विकास न हो पाया हो? सकल जनाधिक्य, सापेक्षिक जनाधिक्य, सकल अल्प जनसंख्या, सापेक्षिक अल्प जनसंख्या। तो आंसर इसका होगा सकल जनाधिक्य। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मेरे हिसाब से असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम दीजिए या इंडिया के सबसे बड़ा से बड़ा एग्जाम दीजिए, याद करने का, स्मृति में बैठाने का तरीका वही होता है जो हाई स्कूल इंटर में होता है। लेकिन एक मोनोपोली हो क्या हो जाती है, जैसे एक दिमाग में बैठ जाता है कि मैं असिस्टेंट प्रोफेसर दे रहा हूँ, दे रही हूँ, मैं नोट्स लिख के नहीं पढ़ूंगी, प्रिंट आउट कराऊंगी, ऐसे पढ़ूंगी वैसे पढ़ूंगी, वो साइकोलॉजी आप लोग भूल जाइए। एकदम हाई स्कूल इंटर की तरह जैसे आप पढ़ते थे, लिखेंगे तो स्मृति में बैठेगा, क्योंकि अब वैसा आप नहीं करेंगे तो बच्चों की संख्या बढ़ गई है, कंपटीशन बढ़ गया है, प्रश्न पूछने का तरीका बदल गया है और आपको पढ़ने का तरीका वही रहेगा तो नहीं हो पाएगा। उसको बदलें, मेहनत किया जाए। ये मौका छूटा तो समझ जाइए ज़िंदगी में पछताने के सिवा और कुछ नहीं मिलेगा। इतना गोल्डन चांस, शानदार आपकी नौकरी, शानदार सैलरी और इतना शानदार समय भी मिल रहा है, अब भी नहीं तैयार करेंगे तो कब करेंगे। चलिए आइए देखा जाए इस प्रश्न को, किसकी जनसंख्या उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक है? पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, बिहार, तमिलनाडु। तभी बताया गया था महाराष्ट्र, याद रखिएगा। यानी भारत में सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य उत्तर प्रदेश और उसके बाद महाराष्ट्र, उसके बाद बिहार, तीन क्रम याद रखेंगे। लेकिन आपके एग्जाम में पूछे अगर कि ग्रामीण जनसंख्या वाला सबसे अधिक तो उत्तर प्रदेश तो लगा देंगे, लेकिन यदि आपसे पूछ दे कि शहरी जनसंख्या वाला सबसे अधिक जनसंख्या किस राज्य में है तो महाराष्ट्र लगाएंगे। जैसे पूछता है गरीबी सबसे अधिक कहाँ है तो छत्तीसगढ़ में है, लेकिन जनसंख्या के आधार पर गरीबी सबसे अधिक कहाँ है तो उत्तर प्रदेश लगा देंगे। जैसे पूछता है गेहूं सबसे अधिक उत्तर प्रदेश में होता है तो क्षेत्रफल में गेहूं सबसे अधिक कहाँ होता है तो याद रखिएगा वो आपका पंजाब में होता है। हाँ, कुछ क्वेश्चन को जैसे अपडेट होते हैं तो करेक्शन करा देते हैं नेक्स्ट क्लास में। दूध सबसे अधिक याद रखिएगा राजस्थान लगाइएगा, कल की क्लास में उत्तर प्रदेश टिक करा दिया गया था, दूध सबसे अधिक राजस्थान करा लगाइएगा। जो भी अपडेट हो या कभी-कभी उसमें कोई चीज परिवर्तन करना हो उसके अगले क्लास में हम दे दिया करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह पे। और भारत के किस राज्य में स्त्री पुरुष अनुपात एक हजार से अधिक है? आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु। तो आंसर क्या होगा? केरल। यानी इसे स्त्री पुरुष अनुपात या लिंगानुपात के नाम से भी जाना जाता है। सबसे अधिक लिंगानुपात केरल में और सबसे कम लिंगानुपात हरियाणा में है। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक जनघनत्व वाला प्रदेश कौन सा है? सबसे अधिक जनघनत्व क्या है बताए थे। जनघनत्व वाला प्रदेश क्या होता है? एक किलोमीटर लंबा, एक किलोमीटर चौड़ा क्षेत्रफल पे जितने व्यक्ति रहते हैं उसका जनघनत्व कहा जाता है। केरल, राजस्थान, बिहार, उत्तर प्रदेश। आंसर क्या होगा? बिहार आंसर है। तो सबसे कम जनघनत्व कहाँ का है? अरुणाचल प्रदेश का है, याद रखिएगा। सत्रह व्यक्ति, एक किलोमीटर लंबा, एक किलोमीटर चौड़े क्षेत्र पे सत्रह व्यक्ति रहते हैं अरुणाचल प्रदेश में, और सबसे अधिक कहाँ रहते हैं? बिहार में रहते हैं।
एक से चौदह वर्ष के बच्चों की संख्या सर्वाधिक निम्नलिखित में से कहाँ पाई जाती है? एशिया में, यूरोप में, अफ्रीका में, ऑस्ट्रेलिया में। तो याद रखिएगा कहाँ पाई जाएगी? अपने एशिया में पाई जाती है यहाँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की जनसंख्या वृद्धि दर 2001 से 11 के दशक में थी, कितनी थी? चौबीस दशमलव आठ छः प्रतिशत, पच्चीस दशमलव आठ जीरो प्रतिशत, सत्रह दशमलव सात जीरो प्रतिशत, उन्नीस दशमलव एक दो प्रतिशत। तो याद रखिएगा सत्रह दशमलव सात जीरो प्रतिशत। इसी से संबंधित एक और प्रश्न आता है, इसके बाद मैं बता रहा हूं कि जनसंख्या वृद्धि दर यानी इसको बोलते हैं एक दस साल में दस की वृद्धि कितना हुआ, तो सत्रह दशमलव सात जीरो प्रतिशत। लेकिन कह रहा है विश्व की जनसंख्या सात सौ इकहत्तर करोड़ था, अब तो बढ़ गया है। भारत का हिस्सा यानी पूरे विश्व की जनसंख्या जो लगभग 800 करोड़ है, उसके हिसाब से भारत की जनसंख्या प्रतिशत में कितना है, तो सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत। यही आप आंकड़ा लगाइएगा। लेकिन जब जनगणना अभी उत्तर प्रदेश की सोलहवीं, भारत की सोलहवीं जनगणना जब होगी, डिजिटल जनगणना होगी, अभी तो अमेरिका जब कराया गया था तो सबसे अधिक निकल रहा है, उस समय आंकड़ा बदल जाएगा। लेकिन आप अपने एग्जाम में यही आंकड़ा लगाइएगा जो माना गया है भारत सरकार द्वारा। नेक्स्ट है, सर्वाधिक जनजाति जन जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? असम, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश, उड़ीसा। तो जनजाति एसटी यानी कहाँ जंगल की आदिवासी यानी सबसे अधिक जंगल कहाँ है? मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश होगा। लेकिन यही प्रश्न अगर आपके प्रदेश का पूछ दे, उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनजाति वाला जिला कौन सा है, तो सोनभद्र लगाइएगा। तो सबसे कम जनजाति वाला जिला कौन सा होगा, तो बागपत लगाइएगा। ठीक है, यहाँ क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। लेकिन ये प्रदेश का फिर पूछ दे कि उत्तर भारत के किस प्रदेश में एसटी सबसे कम है, तो पंजाब हरियाणा आप लगाएंगे। ठीक है, आंसर। जनसंख्या ग्यारह के अनुसार सर्वाधिक जनघनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़, पांडिचेरी, दिल्ली और लक्षद्वीप। हाँ, सिंपल सी बात है, आंसर क्या होगा? दिल्ली। ठीक है, दिल्ली आंसर क्या है? सही है। नेक्स्ट है, जनांकित संक्रमण सिद्धांत को प्रतिपादित किया था जे क्लार्क, जी टी शिवार्थी और F W Nostine, J J Spengler. तो जो है एफ डब्ल्यू नोस्ट्रीन आंसर क्या है इसका? सही है। और उसके बाद है आसान प्रश्न है, जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो जनसंख्या दिवस मनाया जाता है ग्यारह जुलाई को। याद रखिएगा, जनगणना, जनगणना संघ सूची का है। जनगणना का वर्णन किसमें है? संघ सूची में है। जनगणना आर्टिकल 246 में है, लेकिन परिवार नियोजन समवर्ती सूची में है। ये प्रश्न आता है, परिवार नियोजन किसमें है? समवर्ती सूची में, जनगणना संघ सूची में है और आर्टिकल 246 में है। ठीक है, नेक्स्ट, अनुकूलतम जनसंख्या सिद्धांत के प्रवर्तक कौन थे? Darwin, Malthus, Dalton, Henry. Answer क्या हो जाएगा? डाल्टन। ठीक है, भारत में अंग्रेजों के समय प्रथम जनगणना हुआ था डफरिन के समय, लिटन के समय, लॉर्ड मत लगाया करो, लॉर्ड ये टाइपिस्ट ने टाइप कर दिया होगा, ठीक है, ये लोग भगवान नहीं है, ठीक है। डफरिन के समय, लिटन के समय और मेयो के समय और रिपन के समय। तो प्रथम जनगणना याद रखिएगा हमेशा, जब प्रथम जनगणना पूछे तो मेयो के समय और कब जो ये हुआ था अठारह सौ बहत्तर में, याद रखिएगा, ठीक है। लेकिन नियमित शब्द अगर आ जाए, नियमित शब्द आ जाए तो रिपन लगाइएगा और कब अठारह सौ इक्यासी में, ठीक है। इस प्रश्न का आंसर क्या होगा, सी आंसर सही है। 2011 की जनगणना रिपोर्ट के अनुसार भारत में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? अड़सठ दशमलव नौ प्रतिशत, छिहत्तर दशमलव सात प्रतिशत, चौहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत, अस्सी दशमलव एक प्रतिशत। तो याद रखिएगा, तो वैसे इसमें दिखाई दे रहा है तो अड़सठ दशमलव नौ प्रतिशत क्या है, सही है। भारत में जनसंख्या घनत्व कितना क्या है, यानी भारत का जनसंख्या घनत्व क्या हो रहा है? आप देख रहे होंगे घर के बाहर पहले जो है जगह छूटता था, काफी चौड़ा जगह होता था, वहाँ बारात भी रुक सकता था। अब क्या हो रहा है, धीरे धीरे संकीर्ण होकर बढ़ता, भाइयों में बढ़ते बढ़ते छोटा होता जा रहा है, ठीक है। यानी जनसंख्या घनत्व क्या हो रहा है, निरंतर बढ़ रहा है कि लगभग स्थिर है, कुछ कम नहीं है, पहले बढ़ा और फिर इक्यानवे के पश्चात घटा, तो निरंतर बढ़ रहा है, याद रखिएगा। सभी प्रश्न आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। इसी के साथ ही हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, और वीडियो कैसा लगा फीडबैक जरूर दीजिएगा, ताकि उसी हिसाब से हम नेक्स्ट वीडियो आपके लिए बनाएंगे। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।